Hello friends, how are you? I hope all of you will be too good. आज की video में हम आपसे discuss करने वाले हैं इस डिज़ाइन के बारे में। ये जो हमारा डिज़ाइन है, ये हमने बहुत ही अच्छा डिज़ाइन किया हुआ है। 25 फीट बाई 40 फीट के प्लॉट में हमने इसको डिज़ाइन किया हुआ है। इसका जो फ्रंट रहेगा वो 25 फीट रहेगा और इसका जो हमारी लंबाई या मीन्स या फिर गहराई रहेगी वो 40 फीट रहने वाली है। मीन्स की 1000 स्क्वायर फीट में हमने ये डिज़ाइन किया हुआ वो जो होता है लगभग 111 गज। ये जो हमारा एंट्रेंस गेट रहेगा, यहाँ से हमारी एंट्री होगी। ये हमारी बाउंड्री वॉल का डिज़ाइन रहेगा। ये जो हमारा डिज़ाइन है बाउंड्री वॉल का, इसको हमने पेंट में और प्लास्टर में डिज़ाइन किया हुआ है। ये भी हमारा पेंट और प्लास्टर रहेगा। ये जो हमारी आपको ये ब्राउन कलर दिख रहा है, ये हमारी टाइलिंग वर्क है। ये अगर ये हमारा जो स्लैब निकली हुई है बाहर, स्लैब हमने प्लास्टर करके इसको पेंट किया हुआ है। ये हमारा विंडो रहेगा। ये जो आपको साइड में दिख रहा है, ये भी हमने टाइलिंग से डिज़ाइन किया हुआ है, जिससे कि इसको इससे मैच करता रहे। बाकी ये जो हमारा डिज़ाइन है, ये हमारा प्लास्टर के ऊपर पेंट किया हुआ है। ये जो हमारी पैरापेट का डिज़ाइन है, ये आपका ये जो आपको पैरापेट का डिज़ाइन दिख रहा है, ये जो हमारा पैरापेट है, ये भी हमने प्लास्टर के ऊपर ये हमारा डार्क कलर किया हुआ है, मीन्स की प्लास्टर के ऊपर पेंट किया हुआ है। ये जो आपको दिख रही है रेलिंग, ये हमारी एमएस में रेलिंग है। बाकी सारा कुछ हमने प्लास्टर और पेंट में किया हुआ है। ये जो आपको ग्रूविंग दिख रही है, ये हमारा प्लास्टर में ग्रूव बन के पेंट किया हुआ है। ये जो आपको दिख रहा है, ये हमारा टाइल्स वर्क है, मीन्स की हमारे प्लास्टर के ऊपर इसको टाइल्स को पेस्ट किया हुआ है। 25 बाई 50 में सिंगल फ्लोर में बहुत ही अच्छा और इकोनॉमिकल डिज़ाइन किया हुआ है, जिसमें हमने मोस्टली प्लास्टर और पेंट में ही डिज़ाइन किया हुआ है और थोड़ा सा हमारा इसमें टाइलिंग वर्क है। अब चलते हैं इसके प्लान की तरफ। ये हमारा प्लान है 25 फीट वाइड, हमारा 40 फीट इसकी गहराई है। फ्रंट में रोड है, बाकी तीनों साइड अदर प्रॉपर्टी है, मीन्स की क्लोज है। यहाँ से हमारी एंट्री हो रही है, ये हमारी 10 फीट वाइड एंट्री है। यहाँ पर हमारी गाड़ी की पार्किंग होगी। 8 फीट 6 इंच बाई 15 फीट 6 इंच की हमारी गाड़ी की पार्किंग है, जिसमें हमारी मीडियम साइज़ की कोई भी गाड़ी पार्क हो सकती है। इसके राइट साइड में हमारा ये स्टेयरकेस मिलेगा आपको। यहाँ से हम स्टेयरकेस चढ़ के ऐसे फर्स्ट फ्लोर पर पहुँचने वाले हैं। ये जो हमारा स्टेयरकेस है 6 फीट 9 इंच चौड़ा है और हमारा 13 फीट 3 इंच ऐसे इसकी हमारी लंबाई रहेगी। फ्रंट में हमने ये लॉन छोड़ा हुआ है, 2.5 फीट चौड़ा हमारा लॉन है, जिसे एज अ गार्डन पर्पज से आप यूज कर सकते हैं। लेफ्ट साइड में और पीछे भी हमने ये पैसेज छोड़ा हुआ है वेंटिलेशन के लिए, जिससे कि हमें नेचुरल लाइट बहुत अच्छे से मिलती रहे। ये यहाँ से हमारी एंट्री हो रही है, यहाँ से हमारा एंट्रेंस डोर रहेगा। 4 फीट वाइड हमारा एंट्रेंस डोर है। ये यहाँ से हमारी लॉबी में एंट्री होगी और सामने हमें कॉमन टॉयलेट मिलेगा, जो हमारा 4 फीट 9 इंच बाई 6 फीट का टॉयलेट है, जिसमें हमने बेसिन, बेदिंग एरिया और टॉयलेट सीट तीनों को डिजाइन किया हुआ है। इसके वेंटिलेशन के लिए हमने ये इसमें विंडो दिया हुआ है, जिससे कि इस टॉयलेट का अच्छे से वेंटिलेशन होता रहेगा। यहाँ से हमारे हम लॉबी में पहुँचेंगे। ये जो हमारा लॉबी का साइज है, ये 15 फीट बाई 15 फीट 6 इंच बाई 10 फीट की हमारी लॉबी रहेगी, जिसे हम as a dining plus drawing room दोनों के पर्पज़ से यूज़ करने वाले हैं। ये हमारा एल शेप में सोफ़ा रहेगा, ये हमारा सेंटर टेबल रहेगा, ये हमारा इसमें डाइनिंग टेबल रहेगा, जिसमें हमारा खाना वगैरह घर के मेंबर खाना वगैरह खा सकते हैं। इस हॉल के वेंटिलेशन के लिए मीन्स की ड्राइंग रूम और डाइनिंग के पर्पज़ इसके लिए ये हमने विंडो दिया हुआ है, जिससे कि इसका अच्छे से वेंटिलेशन, लॉबी का वेंटिलेशन होता रहेगा। राइट राइट साइड में ये हमारी किचन रहेगी। दस फीट बाई छः फीट की ये हमारी किचन है। इसमें वेंटिलेशन के लिए हमने फ्रंट में ये विंडो दिया हुआ है, जिससे कि इसका वेंटिलेशन होता रहेगा। ये हमारी सिंक रहेगी जिसमें हमारा बर्तन वगैरह धुलने के लिए। ये हमारा गैस स्टोव रहेगा। ये इसमें हमारा रेफ्रिजरेटर रहने वाला है। इसी के बराबर में हमारा ये टेंपल है, मीन्स की मंदिर है। ये छः फीट बाई पाँच फीट का हमारा मंदिर रहेगा, जिसमें ये हमारा इसमें मंदिर रख सकते हैं बाहर से लाके या फिर डिजाइन करा सकते हैं। पीछे हमारे दो बेडरूम रहेंगे। लेफ्ट साइड में ये हमारा बेडरूम है, यहाँ से ये दरवाज़ा दिया हुआ है। दस फीट छः इंच बाई दस फीट का ही हमारा बेडरूम रहेगा। ये हमारा बेड रहेगा, ये इसमें अलमीरा रहेगा और यहाँ पे हमारा इसमें टीवी यूनिट रहने वाला है। इसके वेंटिलेशन के लिए लेफ्ट साइड में हमने ये विंडो लगाया हुआ है, जिससे कि इस बेडरूम का अच्छे से वेंटिलेशन होता रहेगा। राइट साइड में ये हमारा बेडरूम है, यहाँ से इसकी एंट्री होगी। ये हमारा ग्यारह फीट बाई तेरह फीट का हमारा बेडरूम रहेगा, जिसमें ये हमारी कवर्ड रहने वाली है। ये बेडरूम रह, ये बेड रहने वाला, ये इसमें टीवी यूनिट रहेगी। इस बेडरूम के वेंटिलेशन के लिए हमने ये इसमें विंडो दिया हुआ है, जिससे कि इसका अच्छे से वेंटिलेशन होता रहेगा। तो 25 फीट बाई 40 फीट में ये हमारा प्लान था, जिसमें हमने कार पार्किंग के साथ दो बेडरूम, एक टॉयलेट, मंदिर, बड़ी लॉबी और किचन डिजाइन किया हुआ है और बहुत ही अच्छा वेंटिलेशन के साथ खुला हुआ घर बनाया हुआ है, जिससे कि घर का अच्छे से वेंटिलेशन होता रहे। ये इसका एलिवेशन डिज़ाइन रहेगा, जो बहुत ही अच्छा हमने इसको डिज़ाइन किया हुआ है। अगर यदि मैं इस डिज़ाइन की बात करूं तो इस डिज़ाइन को बनाने में जो हमारा खर्चा आने वाला है, वो लगभग जो खर्चा आने वाला है हमारा तेरह लाख रुपए का हमारा खर्चा आने वाला, मीन्स की तेरह लाख रुपए में ये आपका सेम टू सेम घर बन के तैयार हो जाएगा। तेरह से मैक्सिमम साढ़े तेरह लाख रुपए लगने वाले हैं, जिससे कि ए टू जेड मीन्स की फाउंडेशन से फिनिशिंग तक ये घर आपका बन के रेडी हो जाएगा। तो फिलहाल की वीडियो में फ्रेंड्स इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम। अपना और अपनों का ख्याल रखिए।